आप सभी का मेरे YouTube channel में स्वागत है। बच्चों, आज हम कार्यपत्रक बयालीस को डिस्कस करेंगे। यह कार्यपत्रक कक्षा छह से आठ तक के विद्यार्थियों के लिए बनाया गया है। यह कार्यपत्रक दिनांक बाईस आठ दो हज़ार बीस का है। यहाँ पर बच्चे को अपना नाम लिखना और यहाँ पर कक्षा अध्यापक का नाम लिखना है। अब बच्चों कार्यपत्रक को पढ़ना शुरू करते हैं। बरसात के आने से गर्मी से राहत मिली है। चारों ओर हरियाली देखकर अच्छा लग रहा है। बरसात में होने वाली जल जनित बीमारियां और अन्य बीमारियां जैसे डेंगू, टाइफाइड, मलेरिया आदि से बचने के लिए हम सावधानियां बरतने लगे हैं। सामान्यतः हम जिन सावधानियों का ध्यान रखते हैं वह है, पहला नंबर, हम पानी उबाल कर पीते हैं। दूसरा नंबर, कूलर, खुले टायर, खुली टंकी में पानी जमा नहीं होने देते। देखिए बच्चों, इसमें बताया गया है कि देखो बरसात का मौसम आ चुका है। अब चारों ओर हरियाली हमको दिखाई दे रही है और बरसात में क्या होता है कि बहुत सारी बीमारियां पैदा होती है, जैसे डेंगू, टाइफाइड, मलेरिया, ऐसी खतरनाक बीमारियां है जो कि ऐसे मौसम में आती है। तो इसको, इन बीमारियों से बचने के लिए हम क्या क्या सावधानियां बरत रहे हैं। जैसे यहाँ पर दो सावधानियां लिखी है। पहला तो कि हम पानी उबाल कर पीते हैं। दूसरा कि बाहर जो भी कूलर है, खुले टायर है, कि जहाँ पे पानी स्टोर हो सकता है, बरसात का पानी रुक सकता है, वहां पर हम पानी जमा नहीं होने देते हैं। आगे लिखा हुआ, किसी विशेष सप्ताह में एक शहर में के निम्नलिखित आंकड़े दिए गए हैं। नीचे बच्चों, किसी एक सप्ताह, कोई भी एक सप्ताह है जिसमें किसी एक शहर के आंकड़े नीचे दिए गए हैं। देखिए इसमें बताया गया है कि ये सब बीमारियों के नाम है: डेंगू, मलेरिया, टाइफाइड, चिकनगुनिया, बुखार, डायरिया, खांसी जुकाम। अब इन सब बीमारियों से किस शहर में कितने मरीज है ये दिखाया गया है। जैसे डेंगू के मरीज पिचासी है, मलेरिया के एक सौ बाईस, टाइफाइड के दो सौ इकतीस, चिकनगुनिया के पचानवे, बुखार के चार सौ बावन, डायरिया के तीन सौ पिचासी और खांसी जुकाम के पाँच सौ तिरालीस मरीज हैं। अब यह जो डेटा है, इस डेटा के अनुसार नीचे कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं, आपको उन क्वेश्चंस को सोल्व करना है। क्वेश्चन ज़्यादा टफ है नहीं, बहुत आसान आसान से क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन है, सबसे अधिक मरीज किस बीमारी के हैं? देखिए बच्चों, जो नंबर आपको सबसे ज़्यादा दिखाई देगा वह सबसे ज़्यादा अधिक मरीजों का होगा। जैसे आपको यहाँ पर दिखा रहा पाँच सौ तिरालीस। देखिए ये जितने भी नंबर है सबसे बड़ा नंबर है। तो सबसे अधिक मरीज किस बीमारी के हैं? यहाँ पर देखिए बीमारी का नाम लिखा हुआ खांसी जुकाम। देखिए बच्चों, जो सबसे अधिक मरीज है वो खांसी जुकाम बीमारी के सबसे ज्यादा मरीज है।
अब प्रश्न संख्या दो देखते हैं, सबसे अधिक मरीज किस बीमारी के? नहीं बच्चों, ये प्रश्न तो रिपीट हो रहा है, I think ये मिस प्रिंट है, अधिक के जगह आएगा कम, जो अधिक तो हमने बता दिए, अब हमको बताना सबसे कम मरीज किस बीमारी के है। देखिए बच्चों, जो सबसे कम नंबर होगा वो सबसे कम मरीज बीमारी के हैं। तो यहाँ पर देखिए सबसे कम नंबर कौन सा है, मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है छियासी, जो कि डेंगू बीमारी के हैं। तो सबसे कम मरीज किस बीमारी के हैं? डेंगू। देखिए बच्चों, मैंने यहाँ पे लिख दिया डेंगू, तो सबसे कम डेंगू के मरीज हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तीन, मलेरिया के कितने मरीज हैं? बच्चों आपको ये ऊपर टेबल में देखना है और कि मलेरिया के कितने मरीज हैं। तो यहाँ पे देखिए मलेरिया कहाँ लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ मलेरिया, इसके नीचे जो संख्या लिखी हुई है वो हमारा आ जाएगा मलेरिया के मरीज। तो मलेरिया के मरीज कितने हैं? एक सौ बाईस। आगे देखिए डायरिया और चिकनगुनिया के कुल कितने मरीज हैं? देखिए बच्चों, आपको बताना है डायरिया, तो डायरिया और चिकनगुनिया, तो बच्चों क्या करना है, डायरिया के मरीज और चिकनगुनिया के मरीजों को आपस में जोड़ देना है। तो यहाँ पर डायरिया के मरीज दिखा रहे हैं तीन सौ पचासी और चिकनगुनिया के पिचानवे। तो बच्चों क्या करना है, हमको तीन सौ पिचासी में पिचानवे को जोड़ देना है। तो तीन सौ पिचासी में पिचानवे को जोड़ने के बाद हमारे पास आता है चार सौ अस्सी। तो डायरिया और चिकनगुनिया के कुल मरीजों की संख्या है चार सौ अस्सी। आगे देखिए प्रश्न संख्या पाँच, बरसात के दिनों में बीमारियों से बचने के लिए हमें और किन सावधानियों का ध्यान रखना चाहिए? बच्चों आपको बताना है कि जो बरसात के दिन आते हैं उसमें जो इतनी सारी बीमारियां आती है, डेंगू, चिकनगुनिया, बुखार, डायरिया, अगर इनसे बचना हो तो हमें क्या क्या सावधानियां बरतनी होगी। देखिए बच्चों, पहला है कि हमको जो सावधानी बरतनी है वो है घर के चारों ओर पानी जमा ना होने दे, गड्ढों को मिट्टी से भर दे, रुकी हुई नालियों को साफ करें। देखिए बच्चों, जो घर के चारों तरफ होगा वहाँ पे पानी इकट्ठा मत होने दो, क्योंकि पानी इकट्ठा होता है तो मच्छर पैदा होते हैं, वो आपको काट सकते हैं, आपको बहुत सारी बीमारियां हो सकती है। दूसरा है, अगर पानी जमा होने से रोकना संभव नहीं है तो उसमें पेट्रोल या केरोसिन ऑयल डालें। बच्चों ऐसी सिचुएशन होती है कि हम पानी को बाहर गिरा नहीं सकते, तो उस सिचुएशन में हम उसमें अगर केरोसिन या पेट्रोल डाल देते हैं तो उसमें मच्छर पैदा नहीं होते।
फिर तीसरा नंबर, रूम कूलरों, फूलदानों का सारा पानी हफ्ते में एक बार और पक्षियों को दाना पानी देने के बर्तन को रोज पूरी तरह से खाली करें, उन्हें सुखाएं और फिर भरें। घर में टूटे फूटे डिब्बे, टायर, बर्तन, बोतलें आदि ना रखें, अगर रखें तो उल्टा करके रखें। देखिए बच्चों, जो हमारे घर में रूम कूलर है, फूलदान है, ठीक है, और जो पक्षी जो दाना दाना पानी के लिए हम जो बर्तन रखते हैं उनको अगर पानी देते हैं तो उसको डेली बेसिस पर साफ करें और उनको सुखा के रखें। और जो घर में जो टूटे फूटे जो डिब्बे, टायर अगर वो छत पे गिरे हुए गए तो उनको उल्टा कर दे, जिससे उनमें पानी जमा ना हो सके। डेंगू के मच्छर साफ पानी में पनपते, इसलिए पानी की टंकी को अच्छी तरह से बंद करके रखें। जो हमारी टंकी होती है पानी की टंकी, उसको बंद करके रखें, क्योंकि साफ पानी होगा वो साफ पानी में डेंगू पनपता है। अगर साफ पानी कहीं पर स्टोर रहता है तो वहाँ पे डेंगू की पनपने की संभावना ज़्यादा रहती है। फिर अगर मुमकिन हो तो खिड़कियाँ और दरवाज़ों पर महीन जाली लगवाकर मच्छरों को घर में आने से रोके। और बच्चों, जो हमारे दरवाजे होते हैं, जो खिड़की होती है, अगर वहाँ पर हम बिल्कुल ही बारीक अगर जाली लगा देते हैं वहाँ, तो फिर बाहर से अंदर मच्छर नहीं आ पाते, तो हम ऐसा भी कर सकते हैं। फिर है, मच्छरों को भगाने और मारने के लिए मच्छर नाशक क्रीम, स्प्रे, मैट्स और कोलिन आदि का प्रयोग करें। देखिए बच्चों, बाजार में मच्छर को मारने के लिए बहुत सारे विकल्प मौजूद है, जैसे कोलिन, मैट, स्प्रे, क्रीम। हम इन सब का यूज करके मच्छरों को भगा सकते हैं।